कई दफ़ा मैंने ये देखा है जो उंगलियों में पेन वगैरह होता है या जॉइंट्स में पेन होता है, वो यूरिक एसिड बढ़ने से होता है या किसी और वजह से होता है?
ये कई बार कई और भी वजह होती है, लेकिन यूरिक एसिड इसका मुख्य कारण होता है।
हम्म।
और यूरिक एसिड के लिए कुछ खास नहीं, बड़ा अपने खाने के अंदर जो छिलके वाली दालें आप खाते हैं बंद कर दीजिए, थोड़ा जो जैसे चावल और चीनी बंद कर दीजिए, दो चीज़ें।
अच्छा।
चीनी की जगह गुड़ ले लीजिए, शक्कर ले लीजिए, या कोई देसी बूरे वाला खांड ले लीजिए, या फिर आप करिएगा कि वो जो मिश्री होती है धागे वाली, उसका पाउडर बना के वो इस्तेमाल कर लीजिए, तो वो फ़ायदेमंद होती है।
हम्म। और चावल भी नहीं?
चावल नहीं, चावल और चीनी दो चीज़ें बंद करने का ख़ास प्रावधान आयुर्वेद में। अगर आप छोड़ेंगे आपको पता चलेगा कि सचमुच यूरिक एसिड को कंट्रोल करती हैं ये चीज़ें। और अगर आप जो लोग नहीं कर सकते कुछ भी, उनके लिए हमारे वैद्य जी बनाते हैं यूरिक एसिड कंट्रोल कैप्सूल।
<laughs> नाम भी आपने ऐसे रखे हुए हैं।
सीधा नाम, हाँ सीधा जी सीधा, मतलब देसी नाम याद रह जाए, यूरिक एसिड कंट्रोल कैप्सूल।
हम्म।
तो ये जो कैप्सूल है इसका हम सिर्फ कहते हैं कि थर्टी डेज ले लो पहले, और उसके बाद दो महीने और तीन महीने जिसने कंप्लीट इसको ले लिया वो कहीं भी जाके पूरी ज़िंदगी भर लैब टेस्ट करवाता रहे, यूरिक एसिड नहीं आता। ये इस तरह से उसको मतलब रूट से कंट्रोल कर देता है। और यूरिक एसिड के लिए यूरिक एसिड कंट्रोल कैप्सूल बहुत फ़ायदेमंद है। और इसके साथ साथ हम देते हैं वो क्या आपको मैंने पहले भी एक बार इंट्रोड्यूस किया था, पंचम हल्दी।
हम्म।
पंचम हल्दी जो है उसके अंदर अम्बा हल्दी है। अम्बा हल्दी जो है वो यूरिक एसिड को कंट्रोल करती है। और उसके अंदर काली हल्दी है, फिर उसके अंदर एक दारू हल्दी है, फिर उसके अंदर एक मतलब नॉर्मल हल्दी भी है और जंगली हल्दी, मतलब पांच हल्दियों का ऐसा मिश्रण है जी, वो यूरिक एसिड को कंट्रोल करता है, आर ए फैक्टर को कंट्रोल करता है, और बॉडी के अंदर जैसे लीवर की प्रॉब्लम आती है उसको, मतलब वो अपने आप में उसको, कई लोग तो मुझे मेरे मुंह पे कह के जाते हैं कि गोयल साहब ये जो आपकी पंचम हल्दी है ना जी, ये तो मतलब इसके फ़ायदे जो हैं वो समझ लो कटोरे में समुंदर वाली बात है।
तो ये आपने एक चम्मच लेना रोज़ का?
ए नहीं नहीं जी, एक चम्मच तो फिर बहुत गर्मी करेगा, इसका आधा चम्मच या फिर दो चुटकी, बस ये इतना ही बहुत है।
अच्छा, बस।
ये एक डब्बा तीन तीन चार चार महीने ख़त्म नहीं होता, अगर बड़ी फैमिली है तो एक महीने में ख़त्म होता है। और जिस घर में भी ये गया है ना जी, बहुत चुस्ती फुर्ती आने लगती है, तो तंदुरुस्ती आने लगती है, शरीर की थकावट दूर हो जाती है और बहुत सारी चीज़ों में ये फ़ायदा करता है।